Hello friends, Amar sir channel पे आप सबों का स्वागत है। मैं प्रदीप प्रधान रोज की तरह लेके आया हूं आज के current affairs. आज है इकतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह और इकतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को current affairs के जितने भी क्वेश्चन बनेंगे हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, सो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं एक मोटिवेशनल कोट के कोट के साथ स्टार्ट करना चाहता हूं, जो है you don't need a new sunrise to start over, you only need a new mindset. Okay, so बढ़ते हैं हमारे पहला क्वेश्चन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, जो है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस पर एक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना के लिए विधेयक के मसौदे की मंजूरी दे दी है। सो so, जो है the Central Board of Directors has approved the draft of a bill for the establishment of a national commission on which. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसको क्वेश्चन नंबर वन पे रखा है और इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो है होम्योपैथी। ओके, इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। जो है the cabinet has approved the setting up of the National Commission for Indian System of Medicine which is N C I M bill, and the N C I M bill seeks to replace the existing Central Council for Indian Medicine which is C C I M. Okay, बढ़ते हैं दूसरा क्वेश्चन की ओर। हमारा दूसरा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, जो है हाल ही में सार्वजनिक उपक्रम सर्वेक्षण दो हज़ार सत्रह अठारह में कौन सा पी एस यू शीर्ष पर रहा है? Which P S U has been on top for P S U survey in the year two thousand seventeen eighteen? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो है इंडियन ऑयल। ओके, अच्छा ये पी एस यू क्या है इसके बारे में जानते हैं। पी एस यू का फुल फॉर्म हो गया public sector understanding rank and इसके इसी के आधार पर रैंकिंग जारी किया है। सो, हम पहला नंबर पे इंडियन ऑयल है, सेकंड नंबर पे है N T P C and third number पे है O N G C। Indian oil का हेडक्वार्टर हो गया न्यू दिल्ली में एंड इसके प्रेजेंट टाइम के चेयरपर्सन हो गए संजीव सिंह जी। ओके, आप इस जो इन्फॉर्मेशन है इसको ध्यान से देखिए। ओके, बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, जो है अगला अंतर्राष्ट्रीय ऊंट उत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? Where will be the next international camel festival be held? So our answer is option number B, which is Bikaner. Okay, इस फेस्टिवल के बारे में इसमें क्या होगा इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। ये department of tourism art and culture के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है एंड ये जो इवेंट मेनली इंक्लूड क्या होगा इसमें होगा camel dances, camel races etcetera. Okay, ये क्यों मनाया जाता है? जैसे हम सबों को पता है कि ऊंट को शिप ऑफ the desert कहा जाता है, तो इसीलिए मनाया जाता है। बीकानेर का नाम आया जो कि नॉर्थ वेस्ट सिटी है राजस्थान के। सो राजस्थान का नाम जैसे ही आया तो इसके कैपिटल, सी एम और गवर्नर के नाम साथ में याद करते चलेंगे।
कैपिटल हो गया जयपुर। सी एम हो गए Ashok Gehlot ji and present time के गवर्नर हो गए कल्याण सिंह। ओके, बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, जो है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Who is the current president of the National Human Right Commission N H R C? And our answer is question number D, जो है एच एल दत्तू। इसके बारे में जानते हैं, ये कब हुआ था? ये कंस्टिट्यूट हुआ था बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है एंड प्रेजेंट टाइम के सेक्रेटरी जनरल कौन है? अंबुज शर्मा जी। ओके, बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश लाने की अनुमति प्रदान करता है? Which of the following permits the President of India to bring an ordinance? And our answer is option number B, which is Article one twenty-three. So ये क्या चीज है इसके बारे में जानते हैं। आर्टिकल वन ट्वेंटी थ्री जो है, it gives legislative power to the President and the President can issue ordinance when the Parliament is not in session. Okay, uh, so बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। ये, ये जो स्लाइड है ना, आप इसको जो इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है उसको आप ध्यान से देखिएगा। ओके, बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छह, जो है हाल ही में केंद्र सरकार ने किस संगठन को प्रतिबंधित घोषित किया? Which organization has recently been banned by the central government? And our answer is option number B, which is K L F. इसके बारे में जानते हैं। इसके बारे में इसी से रिलेटेड और एक क्वेश्चन मैंने डाला है उसकी, जो कि के एल एफ है उसका फुल फॉर्म है खालिस्तान लिबरेशन फोर्स। एंड उसी से रिलेटेड ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि which organization has recently been declared a terrorist organization by the government India. So इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, जो है खालिस्तान लिबरेशन फोर्स। अब इसके बारे में जानेंगे। It is a military group to create a Sikh homeland called Khalistan via armed struggle. And इसका फाउंडेड कौन किए थे? जो है अरुण सिंह एंड सुखविंदर सिंह बाबर। कब हुआ था? नाइनटीन एटी सिक्स में। ओके, हम बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, जो है हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? Indian National Congress celebrated its which foundation day recently? So our answer is option number C, which is one thirty four. इसके बारे में जानते हैं, नेशनल कांग्रेस के बारे में। ये इसका founded by A O Hume and Dadabhai Naoroji in twenty eight December eighteen eighty five. Headquarter हो गया New Delhi. First president of Indian National Congress हो गए W C Banerjee and present time के प्रेसिडेंट हो गए राहुल गांधी जी। ओके, तो तब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, हाल ही में किसने टोल फ्री हेल्पलाइन की शुरुआत की है? Who has recently introduced the toll free helpline? So our answer is option number C, which is Ministry of Finance. अच्छा, आपके लिए एक टास्क है कि आप बताइए कमेंट बॉक्स में कि टोल फ्री नंबर जो है, toll free helpline helpline number जो है वो क्या है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ओके, सो बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन बढ़ने से पहले मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का नाम आया तो उसके बारे में जानते हैं। उसका स्थापना कब हुआ था, हेडक्वार्टर कब कहाँ है, इसको कब फॉर्म हुआ हुआ था, जो उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। एंड अभी मिनिस्ट्री के रिस्पॉन्सिबल में कौन है? अरुण जेटली जी। एंड इससे पहले पीयूष गोयल जी थे। ओके, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है स्लाइड जो अरुण जेटली जी अभी है ministry of finance. Okay, so अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन जो है, महेंद्र प्रताप सिंह को किस देश के लिए भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? ये one of the important question for today, which is Mahendra Pratap Singh has been appointed as the next ambassador to India for which country? So our answer is option number D, which is Mongolia. Okay, अब जानते हैं मंगोलिया के बारे में, जिसका कैपिटल हो गया उलान बातर, करेंसी हो गया मंगोलियन टोगरोक, प्रेसिडेंट हो गया Khaltmaagiin Battulga and prime minister हो गए उखनागिन खुरेलसुख। ओके, सो बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है, हाल ही में सरकार ने किस बैंक के लिए इक्कीस सौ उनसठ करोड़ रुपए का निवेश करने का फैसला किया है? Recently the government has decided to invest rupees two thousand one hundred fifty nine crore for the bank. कौन सा बैंक है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो है पंजाब नेशनल बैंक पी एन बी। इसके बारे में जानते हैं। पंजाब बैंक का स्थापना हुआ था उन्नीस मई उन्नीस सौ चौरानबे में, जिसके फाउंडर हुए दयाल सिंह मजीठिया एंड लाला लाजपत राय। हेडक्वार्टर हो गया new Delhi and present time के सी ई ओ एंड एम डी है सुनील मेहता जी। एंड अभी रेवेन्यू कितना है इसका, जो है forty seven thousand four hundred twenty four point three five crore. Okay, so बढ़ते हैं आखिरी क्वेश्चन की ओर। सो, हमारा बारहवां क्वेश्चन है, कौन सा देश पहली बार रेनमिनबी डिनोमिनेटेड पांडा बॉन्ड्स जारी करेगा? Which country will issue the first ever renminbi denominated panda bonds? And our answer is option number A, which is Pakistan. Pakistan के बारे में जानते हैं। Pakistan cabinet has approved the issuance of first ever panda bonds. ये फर्स्ट टाइम हुआ है पाकिस्तान के लिए। आ, पाकिस्तान के बारे में जानते हैं, इसका कैपिटल हो गया इस्लामाबाद, करेंसी हुआ Pakistani rupee and present time के पी एम कौन हो गए? इमरान खान जी। ओके, हम आशा करता हूँ कि आज का सेशन आप, आपको अच्छा लगा होगा। सो, कैसे हुआ आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा एंड मैंने जो क्वेश्चन पूछा उसका भी आप कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा। ओके, सो आज का सेशन को यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you a lot.